वेल्कमटो में चैनल क्या वेक्स कराओं। बहुत टेंशन होती हैं, महभी ही क्यायाँ क्रोण सी महेंगी, क्यां सिस्ती ही, कौंधी बाल ऐ क्रोफ लेट आएगी, कौण ाट क्यायाँ में वगी क्या सि的 ways प्री लोशन आता है जो आपको अच्छे से मसाज देना होता है उसे क्या होता है ना कि जनरली एलर्जी और स्मूधिंग को थोड़ी स्किन को सेंसिटाइज कर देता है तो आपको पेन बहत कम होता है आपको लगता है कि अच्छे से बाल निकालेगी या फिर एक मित है कि रीका वेक्स अच्छी होती है तान अच्छी निकाल देती है स्मूध होती है और जो बाल इंग्रोन होते हैं वो भी निकाल देती है What do you think? तो देखते हैं पेरों की वेक्स कर रहे हैं वैसे ऑल्दो जो रीका वेक्स होती है समर्स में especially it is good वेक्स क्योंकि जिनको बहुँआद स्वेटिंग होती है अगर वो नॉमल स्वेक्स करवाते हैं हनी वेक्स करवाते हैं even though if they goes for a gel wax वो भी बहुत मुश्किल से बालो को clean up करती है but Rika wax की जो tendency है that it dries on very soon और dry होके वो sticky न रहने की जगा न वो बिल्कुल लाइक एक फर्म पापड़ी काइन अपने आपको formation करती है जिससे अंडर रूट्स बाल भी बहुत जल्दी निकल जाते है so that is the best part of a Rika wax और especially in summers this is very good tan तो remove करती ही करती है third इसका एक benefit और है कि जो growth है बालों की वो बहुत कम होती है in the sense कि delayed growth होती है जो आप देखते हैं कि 15 days में या 20 days में आपके बाल बहुत जल्दी दिखने लगते हैं और wax अभी तो करवाई थी और उसके बाल आ गए या फिर छोटे-छोटे से बाल बहुत सारे लोगों के आने लगते है उसको थोड़ा सा ये growth को उस तरह की growth को minimize करती है delete growth होती है तो आपको उतना ही waxing का time बढ़ जाते है बाकि otherwise को बोले कि Rika wax से कुछ magic ही हो जाता है तो that is a myth ऐसा नहीं है कि वो कुछ अलग से आपको response देगी आपकी skin को बहुत नौरिश कर देगी ऐसा नहीं है but yes that really comparatively to other wax it is very good specially जिनकी sensitive skin है जिनको tan बहुत होती है body और जो बहुत ज़्यादा जिनकी जो growth है बालों की बहुत under rooted होती है कि अगर आप के wax करवाते हैं बाल ब्रेक हो जाते है growth as it is दिखती है तो आप प्लीज रीका wax की तरफ जाए और generally sugar honey wax उस वक्त आप delay कर सकते हैं और अगर brights है bright to be है आपको full body wax भी करवानी है preferable आप रीका करवाओ क्योंकि एक तो दाने जैसी चीजों का बहुत rare chances होते हैं sensitive skin के लिए best है growth को बहुत अराम से आएगी तो जल्दी में जो brights के लिए होती है ये preferable होती है बाकि आपकी tarn को तो remove करती है नारिश करती है बट magic कोई नहीं अलग से करती तो comparison cost पे भी है अगर आप parlour जा रहे हैं और wax करवा रहे हैं रीका की तो that is comparatively महंगी है और जो normal wax है उसकी costing सस्ती होते है depends on parlour और आप किस एरिया से हमारे चानल को देखते हैं आपके यहां पे कितनी costing parlour चार्ज करता है रीकावेक्स की पीस comment करके बताईएगा और रीकावेक्स के लिए कोई भी query हो कोई myth clear करना हो तो भी हमें comment box में बता सकते हैं आप देख रहे हैं यहां पर जो growth है वो बहुत हलकी है लेकिन एक ही बार की wax से अराम से निकल जाता है थोड़ा pain कम होता है रीकावेक्स में comparative to जो sugar wax होती है sugar wax में बहुत स्टिकी होती है बड़ी चिपचिपी सी होती है और अगर आपको पसीना आरो और नॉर्मल ही आपने नोटिस कर आओगा कि यह जो stripes होती है wax फाली पटिया होती है यह भी वहीं चिपचिप जाती है दो रीका के केस में ऐसा कुछ नहीं है कोई चिपचिप नहीं होती कोई चिपचिप नहीं होती है कोई बाल उल्टा सीथा जबाउने बहुत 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 रहती है जो धका है भी घड़ती है आपे होता ऐक जिए है में बहुत जहादा होते है लॉ • » लेग की वेच्स कीट यह दिए थैंसेंगी तो रीका वेच्स बास्त है बाकि अगर किसी को बहुत ही ज़्यादा अलर्जिक रियक्शन हो तो मेडिकली वूदाट इस डिफरेंट है बर रीका के साइड एफेक्ट आर वेरी लेस और अगर किसी ने करवाई है और किसी को प्राब्लम हुई है तो प्लीज हमें कमेंट बॉक्स पर बताना और एक चीज वार्निंग और कि बहुत जादा कहीं जगाओं पर नकली वेक्स भी मिलती है तो थोड़ा जब भी करवाएं अपना बॉक्स को चेक करें एक्सपारी डेट को चेक करें क्योंकि आप जो है आपको भी अपनी तरफ से हर चीज के लिए सेंसिटाइज होना चाहिए जब भी को वह बहुत जादा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम में एक है क्योंकि रिकावेक्स के प्राइज बहुत कंपारिटिवली हाई होते क्योंकि इसकी क्वालिटी और इसके रिजर्ल्स आर रियली वेरी गुट तो बी केरफूल विद दोस काइन आप तिंग्स एंड अगर आप करा है तो वह भी प्लीज जल्दी कर दीजेगा कोई और वीडियो देखते हैं आप रिक्वेस्स कर सकते हमें हम आपके साथ वह भी शेयर करेंगे रिकावेक्स में एक चीज और आप जब भी उसको लगाए उसकी लेयर को एज के थ्रू पतली लेयर लगाए मोटी लेयर यालेंजी जब दो्याते है और थोड़ा सा बालवाही चपक जाते है तो थोड़ा सा पतली पतली में दीजन को यूज करें जबने पर्लेर में रिवस करें हैं आपके परस्पेक् 높 से भी क्लाइन के परस्पेक्टिफ से भी आप उसका टेम्प्रेचर को चेक करें क्यूंकि रीका वेक्स का टेम्प्रेचर थोड़ा सा कम रखना पड़ता है तो उस सब चीजों को ध्यान में रखते हुए प्रोफेशनल से ही करवाएं और खुद से ट्राइ करें हैं तो टेम्प्रेचर को नोटिस करें आपका स्पाटूला जो होना चाहिए उसका ध्यान रखें एज से वेक्स को अप्लाई करना है और अपोजिट डारेक्शन में स्ट करते हुँ ताकि अनी बेक्टिरिया और कान आफ राक्शन जो हो सकते हैं वो ना हुँ तो आप इस तरह से कर सकते हैं if you like the video you need you know what you need to do you need to press a like button you need to share the video with your family and friends if you like and you can save it for later also and if you have not subscribed the channel please subscribe the channel and press the notification button थैंक्स फॉर वाचिंग, स्टे हैपी, स्टे हेल्दी, एंड कीप एंजॉइंग दे वीडियो ऑफ ग्लाम लीडीज, हल्की सी आकरी में मसाज और बस तड़ा, रिलाक्स बोडी मसाज करानी बहुत जरूरी है, अगर वेक्स के बाद मसाज नहीं होती है, प्लीज जाकर बोलो लड लो, जगड लो, जो मर्जी कर लो, लेकिन हल्की सी पैरो की मसाज अच्छी लगते है, स्पेशली रिकवेक्स के बाद तो बहुत रिलाक्स रहता है, और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बूलेगा, चलिए, थैंक्स फॉर वाचिंग, बाबाई, स्टे झाल झाल